आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमारे पास क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि एक वस्तु का द्रव्यमान 6 किलोग्राम है, इसका चंद्रमा पर भार क्या होगा और स्मॉल जे का मान दिया हुआ है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। इसके लिए हमारे पास चार विकल्प हैं। तो जो पहला विकल्प है वह है पाँच न्यूटन, दूसरा है दस न्यूटन, तीसरा है दो न्यूटन और चौथा विकल्प है एक न्यूटन। हमको बताना है कि इनमें से सही विकल्प कौन सा होगा। तो यहाँ पे क्या किया हमने, माना कि ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जो है मान लिया हमने पृथ्वी है, ठीक, और ये जो है चंद्रमा है, ठीक। ये क्या है, ये पृथ्वी है, पृथ्वी है और ये चंद्रमा है, ठीक। और क्या रखा हुआ है, यहाँ पे एक वस्तु रखी हुई है, ठीक, और यहाँ पर भी वो सेम वस्तु रखी हुई है। तो अब हम बता दें आपको कि जो वस्तु का द्रव्यमान है, ठीक है, वो उस वस्तु के अंदर पदार्थ की मात्रा होती है। वो जो है आप किसी भी ग्रह, उपग्रह या कहीं भी ले जाए वो चेंज नहीं होगी। यानी जो द्रव्यमान है उसको हमने मान लिया स्मॉल एम से दिखा दिया, ठीक है, और वो है छः किलोग्राम, तो वो जो है चंद्रमा पर भी छः किलोग्राम ही रहेगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि हमसे कहा गया है जो स्मॉल जी होता है वो पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण होता है, उसका मान यहाँ पे दिया हुआ है दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक। तो जो चंद्रमा का गुरुत्वीय त्वरण होगा उसको हम दिखा दे रहे हैं जी डैश से, वो क्या होता है, पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का एक बटे छः भाग होता है, यानी क्या हो जाएगा दस बटे छः मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक। देखिए भार क्या होता है, भार एक प्रकार का बल होता है जिस बल से जो है वस्तु जहाँ भी रखी है, जिस भी ग्रह या जिस भी उपग्रह में रखी है, वो ग्रह या उपग्रह वस्तु को जो है कितने बल से जो अपनी तरफ खींच रहा है उसे कहते हैं वस्तु का भार। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, इस तरीके से नीचे की तरफ, मतलब पृथ्वी के केंद्र की तरफ बल लग रहा होगा, यहाँ पर चंद्रमा के केंद्र की तरफ बल लग रहा होगा, ठीक है। तो इस बल को हम यहाँ पे क्या कहेंगे, भार कहेंगे। इसको दिखा दे रहे हैं यहाँ पे W से और इसको दिखा दे रहे हैं W डैश से। तो भार बराबर क्या होता है, भार बराबर होता है द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण। तो हमें यहाँ पे डब्लू डैश का मान निकालना है, मतलब चंद्रमा पर वस्तु का भार क्या होगा ये निकालना है। तो डब्लू डैश बराबर क्या हो जाएगा, एम गुणे जी डैश हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि चंद्रमा पर जो गुरुत्वीय त्वरण है वो जी डैश है। तो डब्लू डैश बराबर क्या हो जाएगा, एम का मान कितना है छः और जी डैश का मान कितना है दस बटे छः, तो ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो डब्लू डैश कितना आ गया, ये आ गया हमारा दस न्यूटन। तो चंद्रमा पर छः किलोग्राम की वस्तु का जो भार होगा वो होगा दस न्यूटन, ठीक है। जबकि पृथ्वी पर कितना होगा ये भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। पृथ्वी पर होगा डब्लू बराबर एम जी, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा छः गुणे दस, यानी कि ये आ गया साठ न्यूटन, ठीक है, यानी चंद्रमा पर भार का छः गुना। तो हमसे पूछा गया था चंद्रमा पर वस्तु का भार, तो कितना है, दस न्यूटन है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, दस न्यूटन, दूसरा विकल्प, ठीक है। बाकी यहाँ पहला, तीसरा और चौथा विकल्प इस क्वेश्चन के लिए गलत है। तो हमारे इस क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया था। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।